दोस्तों नमस्कार, मैं जगन्नाथ गौतम, Desh Rojana यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि केरल की वायनाड सीट पर उपचुनाव हो रहा है, जो राहुल गांधी के इस्तीफा देना के बाद खाली हुई है और उनकी बहन प्रियंका गांधी वहां से चुनाव लड़ रही है। आपने ये भी देखा होगा कि सोशल मीडिया पर बहुत सारी खबरें ऐसी चल रही हैं कि वरुण गांधी ने अपनी बहन प्रियंका गांधी को चुनाव लड़ने और उनके वायनाड से जीतने की शुभकामनाएं दी हैं। उधर खबर ये भी है कि प्रियंका गांधी ने वरुण गांधी को अपने चुनाव प्रचार करने के लिए वायनाड बुलाया है। ये सोशल मीडिया पर खबरें खूब चल रही हैं। दोस्तों, हम भी पहले भी हम इस तरीके की वीडियो आपको बताते रहे हैं वरुण गांधी के कांग्रेस में शामिल होने ना होने या चर्चा, इस पर हम काफ़ी चर्चा करते रहे हैं। लेकिन नए सिरे से फिर ये चर्चाएं गर्म हुई तो हम इस मुद्दे को लंबा ना खींचते हुए सीधे मुद्दे की बात पर आते हैं। वो ये है कि सब जानते हैं कि इस बार वरुण गांधी को भाजपा हाईकमान ने भाजपा का टिकट नहीं दिया। उधर कांग्रेस में जाने पर किसी ने उनको रोका नहीं, क्योंकि कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन जी ने उनके कांग्रेस में शामिल होने के मुद्दे पर उनका स्वागत करने की बात कही थी कि उनका कांग्रेस में स्वागत है। ये लोकसभा चुनाव से पहले की बात है। लेकिन वायनाड सीट पर जब से प्रियंका गांधी खड़ी हुई हैं, इस मुद्दे ने नए सिरे से जोर पकड़ा है और ये चर्चा है कि वरुण गांधी उनके चुनाव प्रचार में जा सकते हैं, अपनी बहन के चुनाव में प्रचार करने के लिए उनके हक के, उनके हक में। लेकिन दोस्तों, सवाल ये पैदा होता है कि बार-बार ये मुद्दा उठ रहा है वरुण गांधी की कांग्रेस में जाने का। और आप ये भी जानते हैं कि जैसा कि मैंने दोहराया, दोहरा रहा हूँ फिर, कि भाजपा हाई कमान उनके प्रति बहुत कठोर हो गया है। इस बार टिकट भी नहीं मिली, वो भाजपा की राजनीति भी नहीं कर रहे हैं, भाजपा के लिए काम भी नहीं कर रहे हैं और कांग्रेस में जाने की खबरों का खंडन भी नहीं कर रहे हैं। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर उनको कांग्रेस में जाने से कौन रोक रहा है? इस पर जो बड़ा, बड़ी चर्चा है, लेकिन अंततः इस बात से पर्दा हट ही गया है कि वरुण गांधी के चाहते हुए भी उनको कांग्रेस में कौन नहीं शामिल होने दे रहा है। चूंकि वर्षों से ये चर्चा जारी है, वरुण गांधी का भाजपा नेताओं से कोई संपर्क नहीं है, वरुण गांधी को सभी भाजपा के पदों से हटा दिया गया है, उनको किसी मीटिंग में नहीं बुलाया जाता, उन्हें कोई सूचना नहीं दी जाती, उनसे कोई बात नहीं की जाती और ना, ना वरुण गांधी भाजपा की बात करते हैं, भाजपा के, भाजपा के समर्थन की बात नहीं करते हैं, बल्कि वो भाजपा के कुछ बड़े कद्दावर नेताओं के कुछ गलत फैसलों की सरेआम आलोचना करते हैं कि ये देश हित के फैसले नहीं हैं। तो उसके चलते भाजपा हाईकमान ने, मैंने बताया कि उस बात से पर्दा हट गया है कि उन्हें कौ-, कौन रोक रहा है, तो इस पर फिर सोशल मीडिया पर ही मेनका गांधी का, जो उनकी माँ है, उनका बयान आया है कि हम भाजपा में हैं और भाजपा में ही रहेंगे। और जब उनसे ये पूछा गया कि वरुण गांधी तो निष्क्रिय हैं भाजपा में, उनको टिकट भी नहीं दिया गया है और भाजपा हाईकमान उनसे खुश नहीं है और आगे भी ऐसी संभावना नहीं है कि उनको भाजपा हाईकमान आने वाले वर्षों में टिकट देगा, तो इस पर भी मेनका गांधी ने कहा, बताते हैं कि वरुण गांधी जरूरी नहीं है कि राजनीति में ही रहे, यदि उसका मन भाजपा में नहीं लग रहा है, यदि वो भाजपा में उसकी पटरी नहीं बैठ रही है या भाजपा के सिद्धांतों से वह सहमत नहीं है, तो राजनीति छोड़ दे, सामाजिक कार्य करे। कोई जरूरी थोड़ा है कि भाई यदि भाजपा में उनको टिकट नहीं मिला या भाजपा हाईकमान उनसे नाराज है या वरुण गांधी ने खुद भाजपा से अलग होने का फैसला कर लिया है, भाजपा में सक्रिय न होने का फैसला कर लिया है, भाजपा की कई नीतियों का वो विरोध कर रहे हैं, तो करें। कोई ज़रूरी नहीं है कि राजनीति करनी हो जीवन में, बहुत सारे और काम हैं, मैं वो सामाजिक कार्य कर सकते हैं और कोई लाइन पकड़ सकते हैं, लेकिन कांग्रेस में जाकर राजनीति करना कोई ज़रूरी थोड़ा है। और मेरे ख्याल में उनको कांग्रेस में नहीं जाना चाहिए। कांग्रेस में जाने से तो बेहतर है वो राजनीति छोड़ दें और कोई सामाजिक कार्यों में जुट जाएं। तो दोस्तों, ये जो सोशल मीडिया पर वरुण गांधी के बारे में चर्चाएं चल रही हैं, उस सब का जो लब्बो लुबाब है, नतीजा हमें दिख रहा है, वो ये है कि जब भी चर्चाएं चलती हैं तो आज तक कभी भी वरुण गांधी ने कांग्रेस में जाने का खंडन नहीं किया। अपनी बहन प्रियंका गांधी या अपने भाई राहुल गांधी के खिलाफ उन्होंने कभी एक शब्द नहीं बोला। और यदि कोई नेहरू गांधी परिवार के खिलाफ कुछ बोलता है तो वो भड़क उठते हैं। तो इसका जो अर्थ निकाला जा रहा है वो ये है कि अब वरुण गांधी का मन भाजपा से भर चुका है, भाजपा नेतृत्व से भर चुका है, भाजपा नेतृत्व की वो नीयत को पहचान गए हैं, इसलिए वो अपने परिवार की राजनीति में लौटना चाहते हैं, गांधी नेहरू की विरासत में शामिल होना चाहते हैं और नेहरू गांधी खानदान के लिए राजनीति करना चाहते हैं, कांग्रेस को मजबूत करने के लिए काम करना चाहते हैं। लेकिन उनकी माँ है कि उनके पे, उनके पैरों में बेड़ियां डाल रखी हैं और वरुण गांधी चाहकर भी अपने माँ के रोकने के कारण वो अंतिम तौर पर फैसला नहीं ले पा रहे हैं कि वो कांग्रेस में जाएं तो कैसे जाएं, और वो माँ की इच्छा के विरुद्ध यदि कांग्रेस में गए तो वो अपनी माँ को भी नहीं नाराज़ करना चाहते, क्योंकि इस दुनिया में माँ उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। उनकी माँ ने उनके लिए कितने कष्ट सहे हैं, तो किसी भी कीमत पर वो अपनी माँ मेनका को नाराज़ नहीं करना चाहते या माँ की बात मानने के लिए उनकी जो भविष्य की राजनीति पर कुठाराघात हो रहा है उससे भी वरुण गांधी परेशान हैं। इसलिए कई लोगों का मानना है कि मेनका गांधी को जबरन वरुण गांधी को कांग्रेस में जाने से नहीं रोकना चाहिए। तो दोस्तों, ये तो हमारा आज का मुद्दा कि आखिर वरुण गांधी को कांग्रेस में जाने के लिए कौन रोक रहा है, किसने उनके पैरों में बेड़ियां डाली हुई हैं। दोस्तों, देखते रहिए Desh Rojana. मिलते हैं कल फिर किसी नए मुद्दे पर। जय हिंद, जय भारत, जय संविधान।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।